रन्बीर कपूर बनेंगे राम ये खबर हो गए है इतनी ज्यादा आम कि अब रन्बीर कपूर को राम के अवतार में देखने के लिए हर कोई बेकरार हो गया है और फैन्स और ओडियन्स के इसी एक्साइटमेंट को हम लेकर जा रहे हैं एक और स्टेप आगे क्योंकि जूम पर एक्स्क्लोसिब लिया गया है सबसे पहले रन्बीर कपूर को राम के रूप में इमाजिन करने वाले नितेश दिवारी का रियाक्शन वेल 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 नितेश दिवारी का क्या था रियाक्शन जब उनसे मांगा गया रनबीर कपूर और साइप अलवी को रामाइना में लीड पैर बनाने के रीजन विल हमारी स्टोरी के साथ बने रही है आपको पता चल जाएगा रीसंटली निटेश तिवारी और उनकी वाइफ अश्विनी अयर तिवारी ने ग्रेस किया Filmfare Round Table event और इसी दौरान जब Red Carpet Interview में रुद्रानी चाटुराज ने निटेश से पूछा RK Star और रामाइना के बारे में तो देखिये क्या था एक्स्क्लूसिबली जूम पर निटेश तिवारी का रियक्शन निटेश फिलहाल रामाइना पर किसी भी तरह की बात करने के लिए तयार नहीं है हाँ उन्होंने रिंबीर कपूर और साई पलवी स्टार रामाइना की प्रेपरेशन से भी इंकार नहीं किया है पर बार-बार पूछने पर भी आया निटेश की तरफ से एक ही रियक्शन कि वो फिलहाल रामाइना को अपने दिल में छिपा कर रखना चाहेंगे वेल अब निटेश भले रामाइना को फिलहाल अपने दिल में रखे पर रामायना के कई सारे अपडेट्स एक के बाद एक बाहर आते जा रहे हैं। रिसेंटली ये भी सुनने में आया है कि लॉड हनुमान के रोल के लिए अप्रोच किये गए है सनी देओ। उसके पहले लक्षमन के रोल के लिए अमिताब बच्चन के ग्रायंसान अगस्त एनन्दा को अप्रोच करने की बाद भी सामने आई थी। पर कहा गया कि दी आर्ची से डेबियू करने जा रहे अगस्त फिलहाल किसी और स्टार के साथ सेकंड लीड करने के लिए नहीं है तैयार। वहीं रावन के रोल में केजी अफ स्टार यश के फाइनल किये जाने के खबर पहले ही आ चुकी है। ऐसे में नितेश तिवारी भले ही रामाइना को अंडर राप्स रखने की कितनी ही कोशिश क्यूं न कर लें। पर फिल्म को लेकर बाज क्रियेट होते ही जा रहे हैं। और हम जल्द ही आप तक रणबीर कपूर स्टार और रामाइना के और भी अपडेट्स लेकर आएंगे। और जब खुद नितेश तिवारी अपनी फिल्म के बारे में कुछ कहना चाहेंगे तो वो भी आप तक पहुँचाएंगे।